डायरेक्टर rohit shetty ने फिल्मी पर्दे पर अपना सॉलिड और धमाकेदार कॉप वर्ल्ड बना दिया है, जिसकी शुरुआत की थी उन्होंने फिल्म singham से। अब इसी कॉप वर्ल्ड का नया वर्जन लेकर आ रहे हैं वो ओटीटी प्लेटफॉर्म पर अपनी नई वेब सीरीज आईपीएफ के साथ, Indian Police Force। कब, कहां और कैसी हो सकती है नई वेब सीरीज, मैं ये बताऊंगा आपको। हेलो एंड welcome, स्वागत है आप सब लोगों का SHOWFILMYHAI पर। तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ एंड तक। Keep watching and keep sharing. Rohit Shetty की नई वेब सीरीज आईपीएफ का ट्रेलर लॉन्च हो चुका है और आप इसको देख सकते हैं 19 जनवरी से अमेजॉन प्राइम पर। सीरीज का पहला सीजन आएगा 7 एपिसोड्स के साथ और जिनकी लगभग ड्यूरेशन होगी 40 से 45 मिनट हर एपिसोड की। ये नई वेब सीरीज पूरी तरीके से इंस्पायर्ड है उनके कॉप वर्ल्ड से, उनकी पिछली मूवीज की तरह जो है singham, singham रिटर्न, simbaa और sooryavanshi। सीरीज में हमको देखने को मिलेगी एकदम फ्रेश स्टार कास्ट और लीड रोल में है siddharthmalhotra, शिल्पा शेट्टी और विवेक ओबरॉय। वैसे तो हम siddharthmalhotra को वर्दी में पहले भी देख चुके हैं फिल्म अय्यारी और शेरशाह में, पर इस बार वो मूवी में काफी फिट, एक्टिव और प्रॉमिसिंग लग रहे हैं इस रोल में। वर्दी उनके ऊपर काफी सूट कर रही है। rohit shetty के कॉप वर्ल्ड में इस बार नई बात हुई है, वो ये है कि इस बार हुई है एक लेडी ऑफिसर की एंट्री और वो है शिल्पा शेट्टी, जो काफी फिट, एक्टिव लग रही हैं और जो siddharthmalhotra की सीनियर ऑफिसर का रोल प्ले कर रही हैं और एक्शन भी उन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म किया है। इस पूरी टीम का साथ दे रहे हैं विवेक ओबरॉय, जो कि इस पूरी टीम को लीड करते हुए दिखाई देंगे एज अ पुलिस ऑफिसर के रोल में। पर ट्रेलर को देखने के बाद एक डाउट क्रिएट हो गया है कि शायद वो इस बार नेगेटिव रोल प्ले कर रहे हों। ये फर्स्ट टाइम नहीं होगा कि जब हम विवेक ओबरॉय को एक नेगेटिव रोल में देखेंगे। इससे पहले आई थी एक वेब सीरीज जिसका नाम था इनसाइड एज, जिसमें कि उन्होंने एक नेगेटिव रोल प्ले किया था जो कि काफी धमाकेदार था और जो उन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से परफॉर्म किया था। सीरीज की सपोर्टिंग स्टार कास्ट में हमें देखने को मिलेंगे मुकेश ऋषि, sharadhkelkar, shwetatiwari और ईशा तलवार। ट्रेलर को देखने के बाद ये कहा जा सकता है कि जो भी स्टार कास्ट उन्होंने इसमें सिलेक्ट की है वो काफी प्रॉमिसिंग है। हर कोई अपने रोल और अपने कैरेक्टर में काफी फिट दिख रहा है। ट्रेलर के रिलीज होते ही इसका हाइप और ऑडियंस में क्यूरियोसिटी काफी बढ़ गई, और हो भी क्यों ना, क्योंकि इसके डायरेक्टर rohit shetty जो हैं। जब किसी प्रोजेक्ट के डायरेक्टर rohit shetty हो तो ऑडियंस को ये पता होता है कि उन्हें ढेर सारा एक्शन, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टंट्स, अच्छा कैमरा वर्क और विजुअल इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे और इन सब के साथ ऑडियंस को देखने को मिलेगी एक अच्छी स्टोरी, इमोशंस और कॉमेडी के साथ। इन सारी चीजों की झलक तो rohit shetty ने अपने ट्रेलर में लोगों को दिखा दी, पर इस बार वो एक चालाकी कर गए और वो चालाकी ये है कि उन्होंने अपने लीड विलेन का चेहरा कहीं भी रिवील नहीं किया है। डायरेक्टर ने इंटेंशनली ट्रेलर में अपने लीड विलेन का चेहरा नहीं प्रॉपरली दिखाया, उसको जो दिखाया भी है तो वो लॉन्ग शॉट में दिखाया है और वो भी कपड़े से ढका हुआ है, जिससे कि ऑडियंस के लिए एक क्यूरियोसिटी क्रिएट हो जाए और ट्रेलर से अच्छा खासा हाइप क्रिएट हो। इस सीरीज से पहले कॉप वर्ल्ड में हम मुंबई और गोवा पुलिस का दमखम देख चुके हैं, पर इस बार रोहित शेट्टी लेकर आए हैं दिल्ली पुलिस को, जो दिखाएगी अपना असली पावर। दिल्ली पुलिस अलग-अलग स्टेट्स में अपने टारगेट को चेज करेगी। हो सकता है जब वो मुंबई और गोवा पहुंचे तो पुराने कॉप वर्ल्ड के हीरोज से उनकी मुलाकात हो, हो सकता है वो उनकी हेल्प भी करें। उनके ये कैमियो रोल हमें इस सीरीज में देखने को मिल सकते हैं। अब तो 19 जनवरी को ही मालूम चलेगा कि रोहित शेट्टी का ये नया वर्जन कॉप वर्ल्ड का कितना दमदार और धमाकेदार होने वाला है। क्या ये पुराने हीरोज की तरह उतना ही दमदार और धमाकेदार होगा या सिर्फ हवा हवाई ही निकलेगा? आप अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जाकर दे सकते हैं। तो इसी के साथ आप सब लोगों को good bye, take care, keep watching and keep sharing.